बस एक बार पीछे घूमियें, बस पीछे घूमियें, पीछे घूमियें, देखिए आप सब देखिए उनकी टी-शेट पर क्या लिखा है? A जी, आपको वहीं से शुरू करना है, A Z से मत शुरू कीजिए, आपको A से शुरू करना चाहिए एका मतलब है शुरू आत, है न? तो आपको शुरू कहां से करना चाहिए? क्या ये हिस्सों में होता है? आपको शुरू कहां से करना चाहिए? हम ये बार-बार कहते रहे हैं, आप सिर्फ वहीं से शुरू कर सकते हैं, जहां आप हैं, आप कहीं और से शुरू नहीं कर सकते, कहीं से भी शुरू करने की कोशिश मत कीजिए, शुरू करने के लिए कुछ है ही नहीं, ये बहुत पहले ही शुरू हो चुका है, आप बस इसे आप इसे शुरू नहीं कर सकते, ये पहले से चल रहा है, विकास करने की आपकी लालसा शुरू हो चुकी है, है न? हो सकता है कि आप जादा पैसों के बारे में सोच रहे हूं, लेकिन वो आपकी बस गलत फहमी है, असल में आप थोड़े जादा होना चाहते हैं, यही आध्या यह सब आध्यात्मिक प्रक्रियां हैं, जो गलत दिशाओं में जा रही हैं, बस, अंजाने में आप, आप अंजाने में एक आध्यात्मिक प्रक्रिया चला रहे हैं, अगर आप कुछ भी अंजाने में करते हैं, तो आप गलतियां कर सकते हैं, हर कदम आपको भटका सकता है, है ना? अगर आप, अब अगर मैं आपसे कहूँ, बंद आखों से कार चला कर घर जाईए, इससे पहले कि आप पार्किंग से बाहर आएं, आप काफी परशानी में होंगे, है ना? तो अब कहीं से शुरू करने की कोशिश मत कीजिए, बस जादा से जादा सचेतन बनियें, जब आप जादा सचेतन होते जाते हैं, तब ये प्रक्रिय अपना मार्क सौभाविक रूप से पालेगी, सचेतन होना, जागरुक होना, इसका क्या मतलब है? अगर आप जागरुक होने की कोशिश करते हैं, तो आप जागरुक नहीं हो सकते हैं, लोग हमेशा दिमागी सतरक्ता को जागरुकता समझ लेते हैं, दिमागी सतरक्ता जीवन चलाने की आपकी काबलियत को बहतर बनाती ह आप दिमागी सतरक्ता से जीवन बहतर चला सकते हैं लेकिन ये जागरुकता नहीं है जागरुकता का मतलब है अभी क्या आप यहाँ है इस वक्त क्या आप जानते हैं कि आप यहाँ हैं यही जागरुकता है आप जागरुक हैं इसी लिए आप जानते हैं कि आप यहाँ हैं, वरना आप नहीं जान पाते हैं, मान लिजे आप, तब आप नहीं जानेंगे कि आप यहाँ हैं, है न, अगर कोई, आप जान जाएंगे, कोई मर गया, कुछ चुबाओ, जाग रुकता नहीं है, कोई सोया है, कुछ चुबाओ, तुरंद यही है, फिलाल आपको चुबाने की जरुरत नहीं है, फिर भी आप यही है, तो मैं यह कह रहाँ कि आपकी जागरुकता वैसे भी अलग-लग स्तरों में आ रही है, क्या आपने गौर किया है, कि दिन के अलग-लग समय पर आपकी जागरुकता का स्तर अलग-लग होता है, हम? तो इसे बढ़ाया जा सकता है. जीवन चलाने के लिए जो ज़रूरी है वो कुद्रती रूप से होता है. बात जीवन चलाने की हो, तब भी हर इंसान उसी हद तक सावधान नहीं होता. अब आप सड़क पर गाड़ी चला रहे हैं, हर कोई उसी प्रक्रिया गाड़ी चलाना लेकिन हर कोई उसी हद तक सावधान नहीं है, तो जीवन चलाने के कामों में भी हर कोई उसी हद तक सतर्क नहीं है और उसे बढ़ाया जा सकता है, अगर आप इस जागरुकता को लगातार बढ़ाते जाते हैं, तो एक ऐसा मुकाम आएगा जहां इसका संबन जीवन चलाने से नहीं रह जाता, ऐसी चीज जो आपके जीवन यापन के लिए जरूरी नहीं है, वो भी आपकी जागरुकता में आ जाएगी, जब वो चीज आपकी जागरुकता में आ जाती है, जो जीवन चलाने के लिए जरूरी नहीं है, तो निश्यत रू में हम आपके साथ ये करते हैं, हम धीरे धीरे आपमें इस तरह उर्जा भढ़ते जाते हैं, भढ़ते जाते हैं, ताकि आप जादा से जादा जागरुख बन जाएं। अचानक 5-6 दिन बाद आप ऐसे होते हैं, उसके बाद अगर आप अपने अभ्यास जारी रखे हैं, तो धीरे धीरे ये हर दिन उपर उठेगी, वरना आप धीरे धीरे एक बार फिर मंद पढ़ जाएंगे। वल्टेज वाकई उचा है, तो लाइट वाकई में चम्खीली हो जाती है, और आप हर चीज देखते हैं, यही जागरुखता है, तो आप अपनी जागरुखता पर या अपनी चेतना पर या अपने आध्यात्मिक विकास पर काम मत कीजे, आप अपनी वोल्टेज पर काम और जब उरजाएं उची होती हैं, तब आप में किसी चीज के साथ उलजानी की प्रवृत्ती होती है। आप ये सुनिश्चत कीजिए कि आप किसी चीज में उलजेना। देखे, एक युवा दूसरे लोगों की अपेक्षा कहीं जादा उरजावान होता है। लेकिन वो हमेशा मुश्किल में पढ़ जाता है क्योंकि उसमें उरजा है, लेकिन उसमें स्थिर्ता नहीं है। तो उरजावान होना और स्थिर्ता कायम रखना, ये दो चीजे अगर आप कर लें, बाकि अपने आप हो जाएगा। कुछ नहीं करना है, बस आराम से बैठकर आनन्द लेना है।